रीना की पिछले काफी समय से शादी तैन नहीं हो पा रही थी क्यूकि उसकी ना फोड़ी चप्टी थी और रंग भी सावला था रीना को 15 से ज्यादा लड़के रिजेक्ट कर चुके थे रीना लड़कों को अपनी शकल दिखा दिखा कर परेशान हो चुकी थी बेटी आज एक और लड़का तुम्हें देखने आ रहा है ब्यूटी पालर चली जाओ और अपनी आइब्रो बनवाओ लड़के वाले बहुत दूर से आ रहे हैं बारा एक तक पहुँच जाएंगे पिता जी मैं ब्यूटी पालर नहीं जाओंगी मैं जैसी हूँ वैसा ही मुझे कोई पसंद करता है तो ठीक है मेकप करा कर मैं थक चुकी हूँ चटपटिया तुझे ऐसा है वैसा तुझे कोई पसंद नहीं करने वाला सुनते हो जी बालो से पकड़कर इसे खीचते हूँ ब्यूटी पालर लेकर जाओ और इसका फेशेल वगेरा कराओ वरना ये महरानी हमारे सिर पर ही बैठी रहेगी कोई काना भी इसे पसंद नहीं करेगा बालो पर तो ऐसे ध्यान देती है जैसे विश्व संदरी का खिताब मिलने वाला हो पापा ममी का मूँ बन कर वालो वरना मैं कुए में जाकर कूट जाओंगी लक्ष्मी तो इतना क्यों बोलती है मुझे पूरा विश्वास है कि कोई ना कोई लड़का हमारी बेटी को जरूर पसंद कर लेगा बस हमें थोड़ा धैरे रखना होगा भगवान ने सभी के लिए जोड़ी बनाई है तो वो हमारी लड़की को अकेला कैसे रख सकता है पिछले कुछ समय से रीना ने अपने बालों पर बहुत ध्यान दिया था इस बार लड़के ने रीना के बालों की सुन्दरता देखकर उसे पसंद कर लिया लड़के ने रीना से कहा कि वह एक सपताह बाद दोबारा उससे मिलने आएगा रीना बहुत ही खुश थी अगले दिन रीना खुश खबरी देने अपने सहेली के घर की और चल पड़ी जो पडोस के गाव में रहती थी पडोस के गाव जाते समय रास्ते में एक बहुत विशाल पीपल का पेड़ था उस पेड़ पर एक पुरानी गंजी चुडेल रहती थी जो लड़कियों के बाल काट लिया करती थी ब्रीना जब पेड़ के नीचे से गुजर रही थी तब चुडेल ने उसे देख लिया इस लड़की के बाल तो बहुत खुबसूरत है ऐसे बाल सिर्फ मेरे पास होनी चाहिए लेकिन मैं सुरज की रोशनी में नीचन नहीं जा सकती मुझे अंधेरा होने का इंतजार करना होगा ये लड़की लोट के तो आएगी ही तब मैं इसके बाल नूच लूँगी रीना अपनी सहेली के घर पहुच कर खूब देर तक बाते करती रही ये लड़के भी बहुत उल्लू और गदरू टाइप के होते है इतने दिन से कोई लड़का मुझे पसंद ही नहीं कर रहा था और आप अचाना के एक लड़का मेरे बालों पर मर गया है ये लड़के चाहे पिलकुल तकलू लेकिन लड़की इन्हें लंबे और संदर बालो वाली ही चाहिए हर लड़का चाहता है कि उसकी पत्नी की जुल्फ है फिल्मों की हिरोईन की जुल्फों की तरह होनी चाहिए शादी के बाद जद तु पहली बार माय के आए तो मेरे घर भी जरूर आना अगले साल मेरी भी शादी तय होगी तुझे ही मुझे सिखाना पड़ेगा कि ससुराल में कैसे रहा जाता है अरे ससुराल में रहना सीखने के लिए क्या है थोड़े दिन बस शरम लिहाज से रहो उसके बाद कुछ पिकरो शुरुआत की कुछ महनों की परिशानी होती है बस कुछ महनों के बाद क्या बेशरम बन सकते है शादी के बाद भी बेशरम नहीं बनेगी तो क्या बुड़ा पे में बेशरम बनेगी अंधेरा होने वाला है अब मुझे चलना चाहिए अरे बातो बातो में मैं चाय बनाना तो भूली गई मेरे पापा काजु वाली नमकीन लेकर आये है चाय के साथ खाएगी तो बार-बार मांगेगी मैं अभी चाय बना कर लाती हूँ रीना चाय पीने के बाद ही अपनी सहेली के घर से वापस चली अंधेरा हो चुका था चुडेल घाट लगाई बैठी थी रीना जब पेड के नीचे से गुजर रही थी तभी चुडेल उसके उपर जपट पड़ी और उसके बाल काटकर ले गई अरे मेरे बाल चुडेल मेरे बाल ले गई कोई मेरी मदद करो कोई तो सिनो उस समय सड़क पर आसपास कोई नहीं था जो रीना की मदद करता रीना रोते हुए अपने घर पहुची पता जी एक चुड़ेले मेहे बाल काट लिये उस लड़के ने मेरी मालो की वज़े से ही तो मुझे पसंद किया था साथ दिन बाद वो मुझे से मिलने आएगा अब मैं उसे क्या मू दिखाऊंगी मैंने तुझसे मना किया था कि मच जा लेकिन तू मुझे अपना दुश्मन समझती है अब तेरी शादी फिर तूट जाएगी बहुत खुशी में उतावली होकर अपनी सहली का खुश खबरी देने गई थी अब पता लगा उतावलेपन का नतीजा अब बैठ कर रोती रहे मुझे माफ करना बेटी मैंने उस उंजी चुरेल के बारे में सुना था लेकिन मैं कल तुम्हें बताना भूल गया लेकिन तुम चिंता मत करो पीतंपुर गाओं में मेरा एक तांत्रिक दोस्त रहता है रीना के पीता अपने तांत्रिक दोस्त के पास गए जब आला मेरी मदद करो बड़ी मुश्किल से मेरी बेटी का रिष्टा तैह हुआ है लड़के ने मेरी बेटी के बालों की सुन्दर्टा को देखकर उसे पसंद किया था लेकिन एक चुड़ैल मेरी लड़की के बाल ले गई जिन्दगी में कितनी अजीब अजीब समस्याएं आ जाती है लेकिन तुम घबराओ नहीं चमनलाल मैं तुम्हें एक मुल्तानी मिट्टी देता हूँ ये साधार मुल्तानी मिट्टी नहीं है इसे लगाते ही सिर पर लंबे गहने बाल आ जाते है मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकता क्योंकि इस गाउं में एक शैतान आया हुआ है और मुझे अपने गाऊं की उस शैतान से रक्षा करनी है लेकिन तुम्हें बताता हूँ कि तुम्हें उस चुड़ेल से चुटकारा कैसे मिलेगा तांत्रिक ने रीना के पिता यानी चमनलाल के कान में कुछ बताया फिर चमनलाल अपने गाऊ लोट आये चमनलाल ने पूरे गाव में खबर की कि जो भी लंबे और घने बाल चाहता हो वो रात को बारा बजे पीपल के पेड के पास आ जाए रीना सहित गाव की कई लड़किया पीपल के पेड के पास पहुँच गई चमनलाल ने उन्हें जादूई मुलतानी मिट्टी बांटनी शुरू कर दी मिट्टी लगाते ही सारी लड़कियों के लंबे घने बाल आ गए चुडेल पेड पर बैटकर ये सब देख रही थी ये मुलतानी मिट्टी मेरे पास होनी चाहिए चुडेल पेड से नीचे उतर आई और चमनलाल से बोली सुन बुद्धे ये सारी मुलतानी मिट्टे मुझे दे दे और यहां से फूट ले चमनलाल ने सारे मिट्टी चुडेल को दे दी चुडेल ने जैसे ही मिट्टी अपने सिर पर लगाई उसका सिर जलने लगा और कुछ ही देर में चुडेल जल कर भस्म हो गई